नमस्कार, मैं डॉक्टर प्रतिभा आप सबका स्वागत करती हूँ। आज मैं बात करने जा रही हूँ मोस्ट कॉमनली आज के समय में जो पाने जा पाए जाने वाली बीमारी है, जिसे आप diabetes कहते हैं या मधुमेह कहते हैं या sugar कहते हैं। तो आज का ये वीडियो थोड़ा सा लंबा हो सकता है, लेकिन ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होगा आपके लिए, इसलिए मेरे साथ बने रहिए अंत तक। आज के वीडियो में आप जानेंगे कि जो diabetes है वो क्या होती है, किस तरह से बनती है, इसके क्या कारण होते हैं, क्या रिस्क फैक्टर्स होते हैं, क्या लक्षण होते हैं, कॉम्प्लिकेशंस क्या होते हैं और होम्योपैथी हमारी इसमें किस तरह से हेल्प कर सकती है diabetes को मैनेज करने में। तो चलिए शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मैं कहना चाहूँगी, अगर आप मेरे चैनल में नए हैं, मेरा ये वीडियो पहली बार देख रहे हैं, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कीजिए ताकि मेरे आने वाले जो वीडियोस हैं उनके नोटिफिकेशन आपको मिल पाएँ। जो diabetes है आजकल बहुत कॉमनली देखने को मिलती है, हर एक दूसरा जो इंसान है, पर्सन है, उसमें diabetes डिटेक्ट हो रही है, डायग्नोस हो रही है। तो इसे जानना बहुत ज़रूरी है कि ये क्या होती है, किन कारणों से होती है। Diabetes या आप जिसे sugar कहते हैं, एक ऐसी अवस्था होती है जब आपके ब्लड में जो ग्लूकोज लेवल है वो बढ़ जाता है, मतलब आपका sugar लेवल बढ़ जाता है। नॉर्मली जो आप खाना खाते हैं दिन भर में या जो आप फूड ले रहे हैं, उससे आपकी जो बॉडी सेल्स है उनको एनर्जी मिलती है और ये एनर्जी प्रोवाइड करता है आपका एक हार्मोन जिसे हम कहते हैं इंसुलिन। इंसुलिन एक ऐसा हार्मोन है जो हमारे पैंक्रियाज की बीटा सेल्स से सिक्रीट होता है। जब यही हार्मोन, मतलब जिसे हम इंसुलिन कह रहे हैं, इसका फॉर्मेशन बंद हो जाए या फिर एक प्रॉपर फॉर्मेशन ना हो पाए इसका, या फिर जो फॉर्मेशन होता है उसके प्रति जो सेल्स हैं वो लेस सेंसिटिव हो जाएं, तो इस कंडीशन में जो अवस्था या जो कंडीशन डेवलप होती है उसे हम कहते हैं diabetes या sugar या मधुमेह। ये कितने प्रकार की होती है ये जान लेते हैं। जो diabetes है वो कॉमनली तीन प्रकार की या तीन टाइप्स की देखने को मिलती है। फर्स्ट टाइप वन diabetes, जिसे आप इंसुलिन डिपेंडेंट diabetes कह सकते हैं। नेक्स्ट जो दूसरा है टाइप टू diabetes, जिसे आप नॉन इंसुलिन डिपेंडेंट diabetes कह सकते हैं। और थर्ड है जेस्टेशनल diabetes.
पहले हम बात करेंगे टाइप वन डायबिटीज़ क्या होता है। टाइप वन डायबिटीज़ जिसे मैंने कहा इंसुलिन डिपेंडेंट डायबिटीज़, इसे आप जुवेनाइल डायबिटीज़ भी कह सकते हैं क्योंकि ये बच्चों और जो युवा होते हैं या अडल्ट्स होते हैं उनमें ज़्यादा देखने को मिलती है। टाइप वन डायबिटीज़ में जो आपका इंसुलिन हार्मोन है उसका सिक्रीशन पूरी तरह से बंद हो जाता है। मतलब जो आपका इम्यून सिस्टम है वो इतना ज़्यादा डिस्ट्रॉय हो चुका होता है कि आपका जो पैंक्रियाज की बीटा सेल्स होती हैं वो इंसुलिन का फॉर्मेशन करना बंद कर देती हैं। इस कंडीशन में आपको सर्वाइव करने के लिए जो इंसुलिन है उसके इंजेक्शन्स लेने पड़ते हैं, उसकी डोजेस लेनी पड़ती हैं। नेक्स्ट जो टाइप है वो है नॉन इंसुलिन डिपेंडेंट डायबिटीज़ या आप इसे टाइप टू डायबिटीज़ मेलाइटिस कह सकते हैं। ये जो अवस्था है ये मोर देन 45 ईयर जो एज ग्रुप होता है, मतलब 45 साल से ऊपर के जो लोग होते हैं या बूढ़े जो लोग होते हैं, एल्डर जो पर्सन होते हैं, उनमें ज़्यादा देखने को मिलता है। इस अवस्था में जो आपका इंसुलिन हार्मोन होता है वो बनता तो है लेकिन एक इनफ लेवल पर नहीं बन पाता है जितना आपके शरीर को, आपकी बॉडी के सेल्स को ज़रूरत होती है। मतलब जो इंसुलिन है वो आपकी सेल्स तक ग्लूकोज को प्रॉपर वे में नहीं पहुंचा पाता है, उतनी एनर्जी प्रोवाइड नहीं कर पाता है जितनी ज़रूरत आपके शरीर को है। नेक्स्ट है जेस्टेशनल डायबिटीज़। जेस्टेशन का मतलब होता है ड्यूरिंग प्रेगनेंसी या गर्भावस्था। मतलब जो डायबिटीज़ ड्यूरिंग प्रेगनेंसी डिटेक्ट होती है उसे आप कहेंगे जेस्टेशनल डायबिटीज़। ये कॉमनली उन फीमेल्स में देखने को मिलेगी जिनमें फैमिली हिस्ट्री ऑफ डायबिटीज़ पाई जाती है या फिर उनमें कोई हार्मोनल डिसफंक्शन रहा हो, जैसे थायराइड का कोई डिसफंक्शन या फिर पीसीओएस की कंडीशन जिसे आप पॉलीसिस्टिक ओवेरियन सिंड्रोम भी कहते हैं। इस तरह की अगर कंडीशन मिली है तो उन फीमेल्स में जेस्टेशनल डायबिटीज़ डिटेक्ट होता है। और नॉर्मली ये आफ्टर डिलीवरी या आफ्टर गिविंग बर्थ ये रिजॉल्व भी हो जाता है। लेकिन ये जो फीमेल्स होती हैं ये टाइप टू डायबिटीज़ के लिए काफ़ी ज़्यादा प्रोन हो जाती हैं, मतलब भविष्य में या इन फ्यूचर इनको टाइप टू डायबिटीज़ हो सकता है। नेक्स्ट मैं बात करूँगी इसके रिस्क फैक्टर्स की, मतलब क्या ऐसे कारण होते हैं या क्या ऐसी कंडीशंस होती हैं जिनमें डायबिटीज़ हो सकता है या डायबिटीज़ डेवलप हो सकता है। सबसे पहला जो कारण है लाइफस्टाइल, क्योंकि डायबिटीज़ एक लाइफस्टाइल डिसऑर्डर माना जाता है। अगर आपका ऐसा कोई काम है जो बैठे बिठाई करने वाला काम है, सेडेंटरी लाइफस्टाइल आप जी रहे हैं और बाहर का जंक फूड या ऑयली फूड ज़्यादा ले रहे हैं, आपका वेट गेन बहुत हो रहा है, मोटापा बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है, तो आप डायबिटीज़ के मरीज़ बन सकते हैं। नेक्स्ट है एज।
45 साल से ऊपर के जो लोग होते हैं उनमें diabetes की जो कंडीशन है या अवस्था है वो ज़्यादा देखने को मिलती है। अगला फैक्टर है स्ट्रेस या डिप्रेशन। जो लोग ज़्यादा टेंशन लेते हैं या ज़्यादा डिप्रेस रहते हैं उन लोगों में भी हार्मोनल डिसफंक्शन की वजह से diabetes डेवलप हो सकता है, क्योंकि diabetes एक हार्मोनल डिसऑर्डर भी माना जाता है। इस वजह से स्ट्रेस भी एक मेजर कॉज माना जाता है diabetes का। नेक्स्ट है कोलेस्ट्रॉल। अगर आपकी बॉडी का गुड कोलेस्ट्रॉल, जिसे हम एचडीएल यानी हाई डेंसिटी लाइपोप्रोटीन भी कहते हैं, अगर ये गुड कोलेस्ट्रॉल लेवल कम हो जाए और ट्राइग्लिसराइड लेवल आपका बढ़ जाता है तो उस कंडीशन में भी आप diabetes के मरीज़ बन सकते हैं। अगला फैक्टर है आपका, अगर आपकी हिस्ट्री हाइपरटेंशन की रही है, मतलब आप हाई बीपी के पेशेंट रहे या पर्सन रहे हैं या हैं, या आपको कभी स्ट्रोक की हिस्ट्री रही है, तो उस अवस्था में भी diabetes डेवलप हो सकता है। नेक्स्ट है, अगर आपको कोई हार्मोनल डिसऑर्डर रहा है लाइक पीसीओएस मेजर कॉज माना जाता है। पीसीओएस होता है पॉलीसिस्टिक ओवेरियन डिसऑर्डर या पॉलीसिस्टिक ओवेरियन सिंड्रोम। इस तरह की कोई कंडीशन रही है तो उसमें भी diabetes हो सकता है। अगला जो कॉज माना जाता है एकेंथोसिस निग्रिकेंस जिसे कहते हैं। एकेंथोसिस निग्रिकेंस एक ऐसी अवस्था होती है जिसमें आपका अराउंड द नेक या बैक ऑफ द नेक या फिर आपका आर्म पिट के अंदर, आर्म पिट में आपको एक डार्क थिक वॉल्वेटी स्किन देखने को मिलेगी, तो वो भी एक साइन होता है कि इस पर्सन को diabetes की शिकायत हो सकती है। नेक्स्ट मैं बात करूंगी इसके क्या सिम्टम्स आप देख सकते हैं। कुछ ऐसे कॉमन सिम्टम देखने को मिलते हैं जिससे आप पता लगा सकते हैं कि आपको diabetes के सिम्टम्स हैं या ये इन्हें आप एक अलार्मिंग साइन के रूप में देख सकते हैं। सबसे पहला जो आप देख सकते हैं, बार बार टॉयलेट जाना, मतलब जो यूरिन फ्रिक्वेंसी है उसका बढ़ जाना, स्पेशली रात के टाइम या नाइट में जो यूरिन फ्रिक्वेंसी है वो बढ़ जाती है, टॉयलेट बार बार जाना होता है। नेक्स्ट है आपका भूख बहुत ज़्यादा बढ़ जाना, जिसे हम अपनी मेडिकल लैंग्वेज में कहते हैं पॉलीफेजिया। पॉलीफेजिया मतलब आपको हर आधे घंटे में या हर आ, कुछ मिनटों में आपकी भूख बढ़ती रहती है और साथ में आपको प्यास भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, जिसे हम कहते हैं पॉलीडिप्सिया।
और अगर आपको साथ में चिड़चिड़ापन महसूस हो रहा है, बहुत ज़्यादा थकावट या फटीगनेस फील कर रहे हैं, तो ये, ये सारे अलार्मिंग साइंस हैं कि आप डायबिटिक पर्सन हो सकते हैं या आपको डायबिटिक डायग्नोस हो सकती है। इसलिए अपना जो शुगर लेवल है या डायबिटीज़ के टेस्ट है वो करवाना आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। कभी-कभी आपको सुनने को मिलता होगा कि आपकी जो स्टेज है वो प्री डायबिटिक स्टेज है या आपके जो ब्लड रिपोर्ट्स आए हैं वो उसमें प्री डायबिटीज़ डिटेक्ट हुआ है। तो ये अवस्था क्या होती है ये जान लेते हैं। प्री डायबिटिक एज एक प्री डायबिटीज़ एक ऐसी अवस्था होती है जिसमें आपका blood glucose level usually raise तो होता है, बढ़ता तो है, लेकिन उस लेवल तक नहीं बढ़ा होता है कि आपको डायबिटीज़ कंफर्म की जाए कि आपको आप डायबिटीज़ के मरीज़ हैं या बन चुके हैं। नॉर्मली जब आप अपना ब्लड शुगर टेस्ट करवाते हैं तो फास्टिंग कंडीशन में जो इसका रेंज आता है, अगर 101 टू 125 mg पर डीएल के बीच में ये रेंज आपको मिलता है तो आप उस कंडीशन को कहते हैं प्री डायबिटीज़। और अगर आफ्टर मील आपने टेस्ट करवाया है या खाना खाने के बाद आपका टेस्ट हुआ है और आपका जो ब्लड ग्लूकोज लेवल आया है 140 टू 200 के बीच, तो इसे भी आप प्री डायबिटीज़ की स्टेज कहते हैं। ये आपके लिए एक अलार्मिंग साइन होता है कि आपको इन फ्यूचर डायबिटीज़ डेवलप हो सकता है और अब आपको अपना शुगर कंट्रोल करने की ज़रूरत है। अब मैं बात करती हूँ होम्योपैथी इसमें किस तरह से आपकी हेल्प कर सकती है या किस तरह से जो होम्योपैथिक मेडिसिन्स होती हैं वो अपना क्या रोल प्ले करती हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया, डायबिटीज़ एक हार्मोनल डिसऑर्डर है, एक मेटाबॉलिक डिसऑर्डर है, एक लाइफस्टाइल डिसऑर्डर है और इसमें जो हमारा इम्यून सिस्टम होता है वो डिस्ट्रॉय होने लगता है, मतलब उसके डिस्ट्रॉय होने की वजह से ही हमें डायबिटीज़ डेवलप होती है। तो जो होम्योपैथिक मेडिसिन्स होती हैं उसी इम्यून पावर को या फिर उसी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करती हैं और जो आपकी डायबिटीज़ की स्टेज आ रही होती है या आ चुकी होती है उसको कंट्रोल करने में मदद करती है, मतलब आपका जो ब्लड शुगर लेवल है उसे रिड्यूस करने में मदद करती है, उसे कंट्रोल करने में मदद करती है। कई केसेस में देखा गया है कि जो प्री डायबिटीज़ की स्टेज अगर डिटेक्ट हुई है और उस दौरान अगर आप होम्योपैथिक ट्रीटमेंट लेते हैं, प्री डायबिटीज़ का मतलब जैसा मैंने आपको बताया कि आपको अभी डायबिटीज़ कंफर्म नहीं है, डायबिटीज़ हुआ नहीं है, लेकिन आप डायबिटीज़ की ओर बढ़ रहे हैं। अगर आप इसी कंडीशन में होम्योपैथिक मेडिसिन स्टार्ट करते हैं या लेना शुरू करते हैं तो इसका आपको बहुत अच्छा रिजल्ट देखने को भी मिलता है।
कई केसेस में हमने ये रिजल्ट्स देखे भी हैं कि प्री डायबिटिक स्टेज में होम्योपैथिक मेडिसिन्स ने अपना एक बहुत अच्छा रोल प्ले किया है, क्योंकि वो जो ब्लड शुगर का जो लेवल होता है उसको कंट्रोल करने में काफ़ी ज़्यादा मदद करती है। और अगर आपका ब्लड शुगर डिटेक्ट हो चुका है या आप डायबिटीज़ के मरीज़ पहले से ही हैं या काफ़ी ज़्यादा बढ़ा हुआ है, तो आप उस कंडीशन में आप सबसे पहले अपना ग्लूकोज़ लेवल को कंट्रोल कीजिए। तो इस तरह से आप जो एलोपैथिक मेडिसिन साथ में ले रहे हैं उसे भी आप कंटिन्यू कीजिए और उसके साथ ही साथ आप होम्योपैथिक मेडिसिन को भी कंटिन्यू कर सकते हैं, बशर्ते आप दोनों मेडिसिन के बीच एक घंटे का अंतराल रख सकते हैं, गैप रख सकते हैं, फिर जाकर आप दोनों मेडिसिन यूज़ कर सकते हैं। इसमें जो सबसे पहली मेडिसिन मानी जाती है, जो डायबिटीज़ के लिए स्पेसिफिक मेडिसिन मानी जाती है, Gymnema Sylvester. ये मेडिसिन अगर आपको डायबिटीज़ के साथ हाइपरटेंशन की भी कंडीशन है, मतलब हाई बीपी भी रहता है, तो जिन Gymnema Sylvester का मदर टिंचर आप 20 पीस बूंदे आधे कप पानी में सुबह शाम कंटिन्यू कीजिए। और नेक्स्ट मेडिसिन है Syzygium jambolanum मदर टिंचर। ये एक ऐसी मेडिसिन है जो जामुन से बनी होती है। आप सभी लोग जानते होंगे कि जामुन डायबिटीज़ के लिए या शुगर पेशेंट के लिए कितना अच्छा माना जाता है। उसी जामुन से ये मेडिसिन बनाई जाती है, इसका एक्सट्रैक्ट निकाल कर मदर टिंचर बनाया जाता है। ये भी होम्योपैथी की बेस्ट मेडिसिन मानी जाती है डायबिटीज़ के लिए। इसे आप चाहे आप प्री डायबिटीज़ के पर्सन हैं या फिर डायबिटिक हैं, आप दोनों कंडीशन में इसे ले सकते हैं। इसे भी आप 20-20 बूंदें सुबह शाम आधे कप पानी में लीजिए, इसके आपको बहुत अच्छे रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे। साथ ही मैं कहना चाहूँगी, अगर आपको ये बेनिफिशियल लगा है मेरा वीडियो और आपके फैमिली फ्रेंड्स में आ, कोई ऐसा पर्सन है जो इस तरह के इश्यूज से सफ़र कर रहा है, तो आप उसे वीडियो ज़रूर शेयर कीजिए। अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो इन्हें लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अपने हेल्थ रिलेटेड इश्यूज़ आप मुझे कमेंट सेक्शन में मैसेज कर सकते हैं या फिर आप मुझे मेरी ईमेल आईडी पर भी मुझे मेल कर सकते हैं, जिसका डिटेल मैंने स्क्रीन पर दिया है, या फिर आप मुझे मेरे सोशल मीडिया लिंक पर भी मैसेज कर सकते हैं, जिसका डिटेल मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। धन्यवाद।